मैं विकास, SHIKSHA OCEAN तथा भारत के भूगोल की इस Mega Series में आप सभी का स्वागत करता हूँ। मेरे साथियों, भारत के भूगोल की Mega Series की यह जो क्लास है यह आज की आखिरी क्लास है, यानी हमने इस पूरी Mega Series के तहत 200 प्रश्नों को आज हम समाप्त कर लेंगे। और मेरे मित्रों, आप, आप जिन लोगों ने अभी तक भी SHIKSHA OCEAN को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे साथियों आप सभी लोग SHIKSHA OCEAN को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मेरे मित्रों, आज की जो हमारी क्लास रहेगी यह क्लास Indian Geography के, अ, Mega Series के तहत की आज आखिरी क्लास है। तो आप इस क्लास को जमकर लाइक कीजिएगा और जमकर इसको शेयर कीजिएगा। और यहाँ तक कि साथियों, Indian Geography की जो पूरी प्लेलिस्ट है, इस प्लेलिस्ट में जितने भी वीडियो, जो 10 वीडियो है, उस सारे 10 वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में बच्चे इन वीडियो को देख सकें। तो मेरे साथियों, हम आज की क्लास शुरू करते हैं। आज की क्लास शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं मेरे साथियों कि इस पूरी Mega Series का पीडीएफ आप सभी लोगों को हमारे SHIKSHA OCEAN के ब्लॉग से प्राप्त हो जाएगा और आप सभी को हमारे ब्लॉग की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से प्राप्त हो जाएगी। उस, अम, ब्लॉग पर जाकर आप सभी लोग इस पूरी Mega Series का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और यह जो पीडीएफ होगा यह आपके रिवीजन के टाइम पर बहुत ज़्यादा काम आएगा, इसलिए आप ज़रूर उस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिएगा। इसके साथ मेरे साथियों, यह पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर भी प्रो-, प्रोवाइड करवाया जाएगा। जो हमारा SHIKSHA OCEAN का टेलीग्राम चैनल है, उस टेलीग्राम चैनल पे भी आपको उपलब्ध करवाया जाएगा, इसलिए आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए और उसकी लिंक भी आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से प्राप्त हो जाएगी। इसके अलावा मेरे साथियों, आप सभी लोगों को हमारे इंस्टाग्राम चैनल की लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से प्राप्त हो जाएगी। उस इंस्टाग्राम चैनल पर जाकर आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे साथियों, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आपको हमारे फेसबुक पेज की लिंक भी प्राप्त होगी। उस फेसबुक पेज पर आप जाकर हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं। तो चलिए साथियों, आज की आखिरी क्लास को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप सभी लोग क्लास को लाइक कर दीजिए और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि इस Indian Geography की Mega Series की यह आखिरी क्लास है। और मेरे साथियों, ज़रा आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये भी बताइएगा कि आपको यह पूरी Mega Series कैसी लगी है, मुझे ये भी बताइए ताकि मेरा मनोबल बढ़े और ऐसी Mega Series और ऐसे वीडियो मैं आप लोगों के लिए निरंतर बनाता रहूँ। तो साथियों, ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि यह पूरी जो Mega Series है, यह Mega Series आपको कैसी लगी। और आप सभी लोग वादा कीजिए कि इस पूरी Mega Series को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, अधिकांश मात्रा में बच्चे इन वीडियो को देखेंगे। ये पूरी जिम्मेदारी आप लोगों की है मेरे मित्रों, ठीक है। तो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए जी, तो आज की क्लास हम शुरू करते हैं और आज की क्लास का पहला क्वेश्चन हम देखते हैं और इस पूरी Mega Series का 181वां क्वेश्चन हम चर्चा के पटल पर रखते हैं।
तो मेरे साथियों, आज के क्लास का पहला क्वेश्चन, राष्ट्रीय राजमार्ग का पूर्व पश्चिम गलियारा किन स्थानों को जोड़ता है? ठीक है, यानी जो राष्ट्रीय राजमार्ग है, ठीक है, उस राष्ट्रीय राजमार्ग में पूर्व पश्चिम की अगर हम बात करें तो जो पूर्व पश्चिम का जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वह जो है वह किन किन स्थानों को जोड़ने का कार्य करता है। ऑप्शन है गुवाहाटी, अहमदाबाद, क्योंकि गुवाहाटी जो है भारत के पूर्व में स्थित है और अहमदाबाद आपके भारत के पश्चिम में स्थित है। फिर सिलचर और पोरबंदर, सिलचर भी आपके पूर्व में स्थित है और पोरबंदर भी आपके पूर्व में स्थित है। गुवाहाटी और जूनागढ़, ये गुवाहाटी आपके पूर्व में और जूनागढ़ आपके पश्चिम में स्थित है। गुवाहाटी आपके पूर्व में और दिल्ली आपके पश्चिम में। तो प्रश्न हमसे क्या है कि पूछा गया है कि उस राष्ट्रीय राजमार्ग यानी उस एनएच का नाम बताइए जो पूर्व से पश्चिम के गलियारे को या कॉरिडोर को जोड़ने का कार्य करता है। <clears throat> तो आपके अनुसार इसका उत्तर क्या होगा मेरे साथियों, जरा कमेंट करके मुझे बताओ कि इसका उत्तर क्या हो सकता है, कि क्या यह गुवाहाटी और अहमदाबाद को जोड़ने का कार्य करता है, या सिलचर से पोरबंदर को, या गुवाहाटी से जूनागढ़ को, या गुवाहाटी से दिल्ली को, <clears throat> किसको यह जोड़ने का कार्य कर रहा है। तो मेरे साथियों, मैं आपको बता दूं कि जो पूर्व से पश्चिम का जो हाईवे है ये आपका हो गया ईस्ट और ये हो गया वेस्ट, ये है आपका एनएच नेशनल हाईवे। ठीक है, जो ईस्ट में जो स्थान है वह है सिलचर। क्या है स्थान दोस्तों? सिलचर। और पश्चिम में जो स्थान है वो है पोरबंदर। ठीक है, अब सिलचर जो है यह सिलचर स्थित है असम में। कहाँ स्थित है साथियों? असम में। और पोरबंदर स्थित है आपके गुजरात में। ठीक है, तो ये जो पूरा राष्ट्रीय राजमार्ग है यह राष्ट्रीय राजमार्ग पूर्व पश्चिम गलियारे को जोड़ने का कार्य करता है। सिलचर जो कि आपके पूर्व में स्थित है, पोरबंदर जो आपके पश्चिम में स्थित है। ठीक है, ये जो पूरा कॉरिडोर है, ठीक है, यह कॉरिडोर मुख्य रूप से राजकोट, शिवपुरी, लखनऊ, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, गुवाहाटी आदि से होकर गुजरने वाला यह राष्ट्रीय राजमार्ग है। ठीक है, तो मेरे साथियों याद रखिएगा, पूर्व से पश्चिम गलियारों को जोड़ने का जो कॉरिडोर है वह सिलचर और पोरबंदर के गलियारे को जोड़ता है। <clears throat> तो इस प्रकार से आज की क्लास का पहला क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा बी वाला। ठीक है मेरे साथियों, अगले प्रश्न की तरफ हम चलते हैं। <clears throat> प्रश्न क्रमांक एक सौ बयासी बहुत अच्छा प्रश्न है साथियों, और मुझे पूरा विश्वास है कि इस प्रश्न का सभी लोग उत्तर आसानी से दे पाएंगे। प्रश्न हमसे पूछा जा रहा है कि अरुणाचल प्रदेश में नामचिक और नाफुक नामफुक क्षेत्र किस लिए प्रसिद्ध हैं? यानी अरुणाचल प्रदेश के दो क्षेत्र स्थित हैं, दो क्षेत्र प्रसिद्ध हैं, जिसमें एक का नाम है नामचिक और दूसरे का नाम है नामफुक। आपका क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? क्या वह क्षेत्र कोयले के लिए प्रसिद्ध है? क्या यह क्षेत्र तेल व प्राकृतिक तेल के लिए प्रसिद्ध है, या बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध है, या जिंक के लिए प्रसिद्ध है? किसके लिए ये क्षेत्र प्रसिद्ध है? और यह दोनों क्षेत्र आपके अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो जरा साथियों कमेंट में जरूर बताइएगा कि इसका सही उत्तर क्या होगा। अगर साथियों हम प्रश्न क्रमांक एक सौ बयासी के इन दोनों क्षेत्रों की बात करें तो ये जो दोनों क्षेत्र हैं जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित हैं, यह दोनों क्षेत्र कोयले से संबंधित हैं, यानी कोयले के भंडार और कोयले के उत्पादन के लिए यह दोनों क्षेत्र स्थित है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे तेल व प्राकृतिक तेल के रूप में या प्राकृतिक गैस के रूप में भी इसका निशान लगाते हैं, किंतु मेरे साथियों इसका सही उत्तर ये नहीं है। इसका सही उत्तर ए वाला यानी कोयला है। तो याद रखिएगा प्रश्न क्रमांक 122 का सही उत्तर होगा ए वाला यानी कोयला। <clears throat> ठीक है साथियों, चलिए अगले प्र, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न भी हमारे लिए बहुत अच्छा प्रश्न है और ऐसे प्रश्न आपके नॉर्मली एनडीए, सीडीएस जो भी डिफेंस से संबंधित जस्ट लाइक आर्मी वगैरह ऐसी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। प्रश्न हमसे पूछ रहा है कि भारतीय वायुसेना की दक्षिणी कमांड किस स्थान पर स्थित है। प्रश्न हमसे क्या पूछा जा रहा है कि भारत की जो वायुसेना यानी इंडियन एयरफोर्स जो है, उस इंडियन एयरफोर्स की जो दक्षिणी कमांड है वह दक्षिणी कमांड किस स्थान पर स्थित है। ऑप्शन है चेन्नई, बेंगलोर, हैदराबाद या तिरुवनंतपुरम। ठीक है, प्रश्न क्या है कि इंडियन एयरफोर्स जो है उसका दक्षिणी कमांड किस क्षेत्र में स्थित है? चेन्नई, बेंगलोर, हैदराबाद और तिरुवनंतपुरम। तो देखिए साथियों, अगर इस प्रश्न का उत्तर हम देखें, अगर आपको पता है तो साथियों जरा कमेंट बॉक्स में आप बता ही देना इसका उत्तर क्या होगा, और सभी लोग उत्तर देने का प्रयास करो क्योंकि Indian Geography की यह लास्ट क्लास है। ठीक है, और हम अब इस वीक में मॉडर्न हिस्ट्री शुरू करने वाले हैं और मॉडर्न हिस्ट्री अब जो रहेगी ना, आधुनिक भारत का इतिहास, यह एमसीक्यूज के माध्यम से नहीं पढ़ेंगे। अभी तक जो हम पढ़ते आए ना, वो उसमें कैसे पढ़ते आए, क्वेश्चन की चर्चा करते हैं और उत्तर ढूंढते हैं। हम ऐसे नहीं पढ़ेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री को हम पढ़ेंगे पूरी डिटेल में। ठीक है, हर एक चीज को कंसेप्ट के तहत समझेंगे, उसकी थ्योरी को पढ़ेंगे, उसके जो तथ्य है उनको पढ़ेंगे, उसकी पूरी स्टोरी मैं आप लोगों को समझाऊंगा, सुनाऊंगा, उसके नोट्स आप लोगों को पीडीएफ के रूप में मिलेंगे। तो इस वीक में आप सभी लोगों को मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास शुरू होकर मिल जाएगी, यानी आप लोगों इस वीक के अंदर मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास ले पाएंगे। ठीक है साथियों, तो जिन साथियों ने अभी तक भी SHIKSHA OCEAN को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे मित्रों आप SHIKSHA OCEAN को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो मेरे मित्रों अगर हम इस प्रश्न के बारे में चर्चा करें तो हमसे कहा जा रहा है दक्षिणी कमांड की, किंतु चेन्नई और हैदराबाद जो है यह आपके पूर्व में स्थित हैं। ठीक है, तो अब ये दोनों तो आंसर हो नहीं सकते, अब बचे हैं बेंगलोर और तिरुवनंतपुरम। तो मेरे साथियों याद रखिएगा तिरुवनंतपुरम में दक्षिणी कमांड स्थित है भारतीय वायु सेना की। ठीक है, अब दक्षिण में क्योंकि ये पूर्व में आ गए, ठीक है, वैसे तो है ये तो सब चारों आपके दक्षिणी क्षेत्र में ही है, ठीक है, किंतु ये दोनों आपके पूर्व में आ गए, ये दोनों पश्चिम में है, और हमसे पूछा दक्षिण का था, तो सबसे दक्षिणतम अगर हम देखें तो तिरुवनंतपुरम ही आता है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा तिरुवनंतपुरम, जिसकी स्थापना दक्षिणी कमान के रूप में, जिसकी स्थापना नौ जुलाई उन्नीस जुलाई को की गई थी, 19 जुलाई 1984 को। तो 19 जुलाई 1984 को इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है मेरे साथियों, तो प्रश्न क्रमांक 183 का सही उत्तर हो जाएगा डी वाला तिरुवनंतपुरम। चले मेरे मित्रों अब चलते हैं हम <clears throat> अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न भी बहुत अच्छा प्रश्न है मेरे साथियों। अगला प्रश्न हमसे क्या कह रहा है, सरदार सरोवर परियोजना, सरदार सरोवर परियोजना से कौन से राज्य लाभान्वित हो रहे हैं? ठीक है, सरदार सरोवर जो परियोजना है उससे कौन-कौन से राज्य आपके लाभान्वित हो रहे हैं? तो मेरे साथियों जैसे कि आप सबको पता ही है कि नर्मदा नदी पर आपके विश्व का दूसरा सबसे बड़ा बांध का निर्माण किया गया जिसका नाम है सरदार सरोवर, और यह बांध है भारत का सबसे बड़ा बांध। ठीक है, जो कि आपके गुजरात में अहमदाबाद के निकट केवड़िया में स्थित है। ठीक है, बहुत अच्छा एक बांध बनाया है और उसी बांध के निकट विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का भी निर्माण किया गया है। तो मेरे साथियों जरा आप मुझे कमेंट में ये तो बताइए कि उस स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो है यह किसकी प्रतिमा है और इस पूरी प्रतिमा की ऊंचाई कितनी है। आप प्रश्नों को ध्यानपूर्वक सुनिए। मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो आपके अहमदाबाद जो गुजरात में स्थित है यह विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है, तो यह प्रतिमा किस व्यक्ति की है और इसकी ऊंचाई कितनी है आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, तो प्रश्न हमसे यही पूछा जा रहा है कि जो सरदार सरोवर है उस सरदार सरोवर परियोजना से कौन-कौन से राज्य लाभान्वित हो रहे हैं। ऑप्शन है गुजरात, राजस्थान, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, ऑप्शन डी है पंजाब और हरियाणा। तो मेरे साथियों पंजाब और हरियाणा तो हो ही नहीं सकते हैं, ठीक है। बचे मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, ठीक है। तो साथियों गुजरात राजस्थान नहीं, क्योंकि नर्मदा नदी आपके कहां पर भी बहती है मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश का तो हिस्सा हो गई सही, ठीक है। अब महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, अब मध्य प्रदेश यहाँ पर है नहीं, तो बी वाला भी नहीं है, किंतु सी वाला बिल्कुल सही है, जहां पर मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान आते हैं, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ चौरासी का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, ठीक है मेरे साथियों। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ चौरासी का सही उत्तर सी वाला। चले मेरे मित्रों, अब चलेंगे हम अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न पर बढ़ने से पहले जिन साथियों ने अभी तक भी इस क्लास को लाइक नहीं किया है, जरा इस क्लास को लाइक कर दीजिए और क्लास को शेयर कर दीजिए। लाइक और शेयर में किसी भी प्रकार से कोई कंजूसी मुझे दिखाई देनी नहीं चाहिए, ठीक है मेरे मित्रों। चले अब चलेंगे हम अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, नोंग क्लेम वन्य जीव अभ्यारण्य, नोंग नोंग क्लेम वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम या मणिपुर। तो मेरे साथियों सीधी सी बात है, इसके नाम से हमें पता चल रहा है कि ये कोई नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट है उस स्टेट में ही कहीं ना कहीं स्थित होगा यह वन्य जीव अभ्यारण्य। तो मेरे साथियों याद रखिएगा, ये जो वन्य जीव अभ्यारण्य है यह आपका मेघालय में स्थित है। कहाँ स्थित है? मेघालय में, ठीक है। और मेघालय में भी री भोई नामक जिला है, री भोई नामक जिला, उस जिले में स्थित यह आपका एक अभ्यारण्य है जहां पर आपका बंगाल टाइगर, चीता, काला भालू और हॉर्नबिल पक्षी प्रसिद्ध है, ठीक है। यानी इस अभ्यारण्य में नॉर्मली बंगाल टाइगर भी आप लोगों को मिल जाएंगे, चीता मिल जाएगा, काला भालू मिल जाएगा और इसके अलावा हॉर्नबिल जो पक्षी हैं ये भी बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है। तो जो इसका उत्तर होगा वह होगा मेघालय, वन एक सौ पिचासी का सही उत्तर हो गया बी वाला, ठीक है मेरे साथियों। अब अगले प्रश्न पर चलें, प्रश्न क्रमांक एक सौ छियासी पर। अगर प्रश्न क्रमांक एक सौ छियासी की हम बात करें तो ये कह रहा है चमेरा बांध किस राज्य तथा या अथवा केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? चमेरा बांध किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन है पौंडीचेरी, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या झारखंड।
ठीक है, कौन सा बांध है साथियों? चमेरा बांध। तो मेरे मित्रों, अगर आप में से किसी को भी इस प्रश्न का उत्तर पता है तो जरा उत्तर बताओ, नहीं पता है तो भी प्रयास करने का कोशिश करो कि आप लोग उत्तर लगा सके। ज्यादा से ज्यादा होगा गलत ही, गलत होगा तो बिल्कुल भी चिंता करने की बात नहीं है। ठीक है, तो चमेरा बांध की हम बात करें तो चमेरा क्या झारखंड में स्थित है? तो मेरे साथियों नहीं, झारखंड में स्थित ये नहीं है। उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में भी यह स्थित नहीं है। पौंडीचेरी, तो मेरे साथियों पौंडीचेरी में भी स्थित नहीं है, यह स्थित है हिमाचल प्रदेश में। कहां पर? हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश का एक जिला है चंबा जिला। कौन सा जिला? चंबा जिला। ठीक है, चंबा जिले में आपका ये जो बांध है चमेरा बांध, यह चमेरा बांध स्थित है चंबा जिले में। अब ये जो नदी है, अब प्रश्न हमें यह भी तो पूछा जा सकता है साथियों की जो ये चमेरा जो बांध है, ये चमेरा बांध किस नदी पर स्थित है? तो मेरे साथ तो याद रखिएगा जो चमेरा बांध है यह रावी नदी पर स्थित है। ठीक है, और इस बांध पर लगभग 1100 मेगावाट का बिजली का प्लांट भी लगा हुआ है, यानी जो बिजली का प्लांट है यहाँ पर वह 1100 मेगावाट की बिजली का उत्पादन करता है। तो प्रश्न क्रमांक 186 का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला, हिमाचल प्रदेश। अच्छी तरीके से याद रखिएगा। ठीक है मेरे मित्रों, अब अगले प्रश्न की तरफ चलें। प्रश्न क्रमांक 187, प्रश्न क्रमांक 187 की बात करें तो निम्नलिखित में से किस घाट की औसत चौड़ाई ज्यादा है? निम्नलिखित में से किस घाट की औसत चौड़ाई ज्यादा है? ऑप्शन ए पश्चिमी घाट, ऑप्शन बी पूर्वी घाट, ऑप्शन सी दोनों की चौड़ाई लगभग समान है या उपरोक्त में से कोई नहीं। यह प्रश्न आप लोगों के लिए है साथियों। जरा आप सभी लोग जितने भी ऑनलाइन स्टूडेंट बैठे हैं वे सभी लोग मुझे इस प्रश्न का जवाब कमेंट में देंगे कि कौन सी घाटी, जो कौन सा घाट है उसकी चौड़ाई सबसे ज्यादा है। ऑप्शन ए पश्चिमी घाट, ऑप्शन बी पूर्वी घाट, ऑप्शन सी दोनों की चौड़ाई लगभग समान है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आप सबके पास 10 सेकंड का समय है, जरा 10 सेकंड के अंदर आप इस सभी प्रश्न का उत्तर बताइए। चले मेरे साथियों, अगर आप सभी लोगों ने सबसे चौड़ाई के आधार पर घाट को पश्चिमी घाट के रूप में लगाया है तो मेरे साथियों यह उत्तर आपका गलत है, जबकि सही उत्तर है पूर्वी घाट। जी बिल्कुल साथियों, अगर यहाँ पर ऊंचाई पूछ लेते तो मैं आपको बताऊं कि पश्चिमी घाट जो है, पश्चिमी घाट की ऊंचाई ज्यादा है किंतु चौड़ाई कम है, और पूर्वी घाट की ऊंचाई कम है और चौड़ाई ज्यादा है। चौड़ाई ज्यादा होने के पीछे का कारण नदियों के द्वारा बनने वाला डेल्टा है, याद रखिएगा। ठीक है साथियों, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ सत्तासी का सही उत्तर आपका हो जाएगा पूर्वी घाट। ठीक है साथियों, अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़े। चले जी, अब अगला प्रश्न आप सबके सामने, प्रश्न क्रमांक 188। प्रश्न बहुत अच्छा है। दामोदर नदी का उदय निम्नलिखित में से किस स्थान से होता है? यानी दामोदर नदी जो है, यह दामोदर नदी किस स्थान से निकलती है, इसका उद्गम स्थल कौन सा है? यह प्रश्न भी बहुत अच्छा है साथियों, इस प्रश्न के उत्तर की भी तमन्ना मैं आप लोगों से ही रखता हूं, तो जरा आप सभी लोग कमेंट में इसका उत्तर भी देने का प्रयास करें। ऑप्शन है वृहद हिमालय, ऑप्शन है कुमायूं हिमालय, ऑप्शन है सह्याद्री की पहाड़ियां और ऑप्शन है छोटा नागपुर का पठार। प्रश्न ये है कि दामोदर नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? क्या दामोदर नदी का उद्गम स्थल हिमालय है, वो भी वृहद हिमालय यानी ग्रेट हिमालय? क्या यह कुमायूं हिमालय है, क्या सह्याद्री की पहाड़ियां हैं या छोटा नागपुर का पठार है? क्या इसका सही उत्तर हो सकता है? तो मेरे साथियों याद रखिएगा, दामोदर नदी जो है इसका उद्गम स्थल छोटा नागपुर का पठार है। ठीक है जी, बिल्कुल साथियों, छोटा नागपुर के पठार से यह नदी निकलती है, दामोदर नदी। ठीक है, और ये जो दामोदर नदी है, ठीक है, यह दामोदर नदी आपके झारखंड में स्थित छोटा नागपुर के पठार से होकर गुजरती है, जो आपके नॉर्मली बंगाल का शोक कहलाती है। दामोदर नदी जो है ना, वह बंगाल का शोक कहलाती है, क्योंकि यहाँ पर बड़ी मात्रा में बाढ़ आती है और बाढ़ आने की वजह से इसे बंगाल का शोक भी कहा जाता है। ये आप सभी लोग याद रखिएगा। ठीक है मेरे मित्रों, अब अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़े। प्रश्न क्रमांक 189, बहुत अच्छा प्रश्न है। प्रश्न कहता है कि भीतर कनिका, भीतर कनिका मैंग्रोव किस राज्य में स्थित है? ठीक है, प्रश्न क्या, मैंग्रोव वन तो आप लोग समझ ही गए होंगे इस पूरी Mega Series के तहत। ठीक है, तो भीतर कनिका मैंग्रोव किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, उसके बाद ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, ओडिशा, तमिलनाडु। ठीक है, तो मेरे साथियों मैं आप लोगों को बता दूं कि भीतर कनिका जो मैंग्रोव वन है ना, यह मैंग्रोव वन स्थित है ओडिशा में। कहां स्थित है? ओडिशा। इसका सही उत्तर होगा, आप अच्छे से याद रखिएगा। अब बढ़ते हैं आगे, प्रश्न क्रमांक 190। प्रश्न क्रमांक 190, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में स्थित नहीं है? ठीक है, यानी वह कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो आपके अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर स्थित नहीं है? ऑप्शन है महात्मा गांधी मरीन राष्ट्रीय उद्यान, <coughs> ऑप्शन है कैंपबेल वे, ऑप्शन है गुइदी राष्ट्रीय उद्यान या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मेरे साथियों मैं आपको ये बता दूं कि महात्मा गांधी मरीन राष्ट्रीय उद्यान जो है यह आपके अंडमान निकोबार द्वीप पर स्थित है।
इसके पश्चात कैंपबेल बे जो है यह भी आपके अंडमान निकोबार द्वीप पर स्थित है, किंतु गुइदी राष्ट्रीय उद्यान जो है यह राष्ट्रीय उद्यान आपके तमिलनाडु के चेन्नई में स्थित है। कहाँ स्थित है? तमिलनाडु के चेन्नई में। तो सीधी सी बात है, जब ये तमिलनाडु के चेन्नई में स्थित है तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर स्थित नहीं होगा। तो प्रश्न क्रमांक 190 का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। ठीक है, चले मेरे मित्रों अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक 191 पर, निम्नलिखित में से पौधे को बंगाल का आतंक कहा जाता है, इनमें से वह कौन सा पौधा है, ठीक है, जिसे बंगाल का आतंक कहा गया है? ऑप्शन है वाटर हाइसिंथ, बी है इम्पर्ता सिलिद्रिका, सी है मैग्नोलिया गुस्तावी, और इसमें से कोई नहीं। ठीक है, तो प्रश्न क्या है साथियों कि किसे बंगाल का आतंक कह रहे हैं, कौन से पौधे को? ठीक है, तो मेरे साथियों याद रखिएगा वाटर हाइसिंथ जो है इसे आपके बंगाल का आतंक कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि यह एक प्रकार का जलीय पौधा है। कैसा है? जलीय पौधा, और यह मूल रूप से दक्षिण अमेरिका के अमेज़न क्षेत्र में पाया जाता है। यह भी याद रखिएगा, वाटर हाइसिंथ जो पौधा है यह जलीय पौधा है और इसकी जो मूल स्थान है, ठीक है, यह मूल स्थान नॉर्मली दक्षिण अमेरिका का अमेज़न क्षेत्र है और यह बंगाल का आतंक कहलाता है, वाटर हाइसिंथ। ठीक है मेरे मित्रों, अब चलें अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक 192, प्रश्न क्रमांक 192, पैंगोंग झील किस राज्य में स्थित है? पैंगोंग झील किस राज्य में स्थित है? ठीक है, आप सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम हैं, तो जरा आप सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। ऑप्शन है सिक्किम, असम, बिहार, जम्मू कश्मीर। ठीक है, आप जरा बताओ कि पैंगोंग झील कहां स्थित है? क्या यह झील सिक्किम में स्थित है, क्या यह झील असम में स्थित है, या बिहार में है, या जम्मू कश्मीर में है? तो मेरे साथियों यह झील जम्मू कश्मीर में स्थित है और वर्तमान में यह लद्दाख में चली गई है। कहां चली गई है? लद्दाख में, यानी लद्दाख यूटी बना है तब इसका जो एरिया है यह अब लद्दाख में आने लग गया है, वरना ये पहले जम्मू कश्मीर में थी। ठीक है साथियों, ये चीज आप लोग याद रखिएगा। चले मित्रों, अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगले प्रश्न पर चलने से पहले जिन साथियों ने अभी तक भी इस क्लास को लाइक नहीं किया है वो लाइक कर लो, शेयर नहीं किया है शेयर कर दो। जिन साथियों ने SHIKSHA OCEAN को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो।
मेरे साथियों, आज हमारे Indian Geography की मेगा सीरीज पूरी खत्म होने वाली है, समाप्त होने वाली आज इसकी आखिरी क्लास से, और इसका आपको पीडीएफ प्राप्त हो जाएगा हमारे SHIKSHA OCEAN के ब्लॉग पर, और उस ब्लॉग की लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से प्राप्त हो जाएगी। उस लिंक पर जाकर आप इस पूरी मेगा सीरीज का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा साथियों, इसी वीक के अंदर हम आप सबके सामने भारत का इतिहास, आधुनिक भारत के इतिहास की क्लास लेके आने वाले हैं, और यह क्लास पूरी तरीके से डिटेल रहेगी। बड़े ही आराम से, तसल्ली से मैं आप लोगों को आधुनिक भारत के इतिहास को पढ़ाऊंगा, इसलिए आप सभी लोग जरूर उस क्लास को लीजिएगा। आप सबके सामने हम बहुत जल्द क्लास को अनाउंस करने वाले हैं। तो जिन साथियों ने SHIKSHA OCEAN को सब्सक्राइब नहीं किया है वे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि अभी आपके लिए बहुत सारी क्लासें इंतजार कर रही है, इसलिए आपको सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है और बेल आइकन को प्रेस करना भी बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी है। चले मेरे मित्रों, अब प्रश्न क्रमांक 193 की बात करें। निम्नलिखित में से किन उत्तर पूर्वी राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है? निम्नलिखित में से वह कौन से उत्तर पूर्वी राज्य हैं जहां से कर्क रेखा गुजरती हैं? ऑप्शन है त्रिपुरा व नागालैंड, त्रिपुरा व मिजोरम, मेघालय व मिजोरम या असम और त्रिपुरा। ठीक है, कहां से कर्क रेखा गुजरती है? तो मेरे साथियों याद रखिएगा, त्रिपुरा व मिजोरम ऐसा क्षेत्र है जहां से आपकी कर्क रेखा गुजरती है। तो 193 का सही उत्तर हो जाएगा बी वाला। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न क्रमांक 194। उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है? उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है? बहुत आसान सा प्रश्न है, आप सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम हैं, तो जरा तुरंत आप सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो मेरे साथियों, उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है? तो उत्तर प्रदेश की सीमा आपके सबसे ज्यादा 8 से लगती है। कितने लगती हैं? 8 से। इसका उत्तर हो जाएगा सही 8। कौन कौन से? तो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार। ठीक है, कौन कौन से राज्य मैं एक बार आप लोगों को गिना देता हूं। आपका एक पहला है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, झारखंड, बिहार। ठीक है, और दिल्ली एक यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, और उसके साथ भी इसकी सीमा लगती है।
ठीक है मेरे मित्रों, चले अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक 195, भारत में मूंगा रेशम किस एकमात्र राज्य द्वारा उत्पादित किया जाता है? ठीक है, यह एक प्रकार का रेशम की कीट है, ठीक है, एक प्रजाति है, एक प्रकार है रेशम का। ऑप्शन है असम, बिहार, ओडिशा, पश्चिम बंगाल। ऑप्शन प्रश्न क्या है हमसे कि मूंगा रेशम का उत्पादन एकमात्र किस राज्य के द्वारा किया जाता है? तो मेरे मित्रों याद रखिएगा वह राज्य है असम। कौन सा राज्य है? असम। ठीक है, मूंगा रेशम में आपके एकमात्र एक ऐसा राज्य है असम जिसका इस कीट का उत्पादन करता है और उसकी वजह से आपके रेशम का निर्माण होता है और ये काफी टिकाऊ और उत्तम गुणवत्ता वाला रेशम होता है और बहुत ज्यादा महंगा बिकने वाला भी रेशम है जो कि उत्पादित होता है आपके असम राज्य से। चले साथियों, अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक 196, अरावली और विंध्य क्षेत्र के बीच कौन सा पठार स्थित है? बहुत आसान सा प्रश्न है। अरावली और विंध्य क्षेत्र के बीच कौन सा पठार स्थित है? छोटा नागपुर का पठार, मालवा का पठार, दक्कन का पठार या उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, अरावली और विंध्य क्षेत्र, तो मेरे साथियों अरावली और विंध्य क्षेत्र के बीच तो एक ही पठार स्थित है और वो है आपका मालवा का पठार। ठीक है, तो प्रश्न क्रमांक 196 का सही उत्तर हो जाएगा मालवा का पठार। ठीक है मेरे मित्रों, चले अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। 197, भारतीय बरानी कृषि अनुसंधान केंद्र किस स्थान पर स्थित है? भारतीय बरानी कृषि अनुसंधान केंद्र किस स्थान पर स्थित है? ऑप्शन है हैदराबाद, मैंगलोर, चेन्नई या अमरावती। तो मेरे साथियों याद रखिएगा भारतीय कृषि, भारतीय बरानी कृषि अनुसंधान जो है यह हैदराबाद में स्थित है और इसकी स्थापना 1985 को की गई थी। ठीक है, अब ये जो कृषि अनुसंधान है, ये कृषि अनुसंधान का मुख्य कार्य होता है कि जो कम वर्षा वाले जो क्षेत्र होते हैं उन कम वर्षा वाले क्षेत्र में कृषि के ऊपर अनुसंधान करना। ठीक है, इसका कार्य क्या होता है? जो कम वर्षा वाले जो क्षेत्र होते हैं उन कम वर्षा वाले क्षेत्रों में कृषि के ऊपर अनुसंधान करना इसका मुख्य कार्य होता है, जिसका मुख्यालय आपका हैदराबाद में स्थित है और 1985 में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है साथियों, चले जब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न क्रमांक 198, पूर्वी तथा पश्चिमी घाट इस स्थान पर मिलते हैं। पूर्वी और पश्चिमी घाट मतलब किस स्थान पर मिल रहे हैं? आपको पता है साथियों कि भारत का जो प्रायद्वीप है उस भारत के प्रायद्वीप के आपके दोनों छोर, आपके पूर्व में पूर्वी घाट स्थित हैं, ठीक है, और आपके पश्चिम में पश्चिमी घाट स्थित है। अब ये दोनों किस स्थान पर मिल रहे हैं? ऑप्शन है आपका इलायची की पहाड़ियां, अन्नामलाई की पहाड़ियां, नीलगिरी की पहाड़ियां या सह्याद्री पहाड़ियां। ये सबको पता है साथियों, तो अगर आप सबको पता है तो इसका उत्तर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए कि क्या इसका उत्तर हो सकता है। पांच सेकंड का मैं आप सभी लोगों को समय दे रहा हूं। तो मेरे साथियों, ये जो आपका केंद्र है, यह केंद्र है आपका नीलगिरी की पहाड़ियां, ठीक है। इलायची की पहाड़ियां नहीं है, अन्नामलाई की पहाड़ियां नहीं है, सह्याद्री की पहाड़ियां नहीं है, सही उत्तर है नीलगिरी की पहाड़ियां, ठीक है। नीलगिरी की जो पहाड़ियां हैं मेरे मित्रों, यह तमिलनाडु, केरल व कर्नाटक में स्थित हैं, ठीक है। और यही वह स्थान है जहां पर आपका पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, मानस नदी किसकी सहायक नदी है? मानस नदी किसकी सहायक नदी है? ऑप्शन है नर्मदा नदी, ऑप्शन गंगा नदी, ऑप्शन है सिंधु नदी और ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। प्रश्न क्या है कि मानस नदी किसकी सहायक नदी है? अगर आपको इस प्रश्न का उत्तर पता हो तो जरा जरूर बताइएगा। तो मेरे साथियों, अगर हम मानस नदी की सहायक नदी के मतलब कि मानस नदी की मुख्य नदी की बात करें कि या यह जो नदी है यह किसकी सहायक नदी यानी इसकी मुख्य नदी कौन सी है, तो मेरे साथियों ये जो मानस नदी है भूटान से निकलती है। कहाँ से निकलती है? भूटान से, और अपना पानी गिराती है ब्रह्मपुत्र नदी में। तो अब यह जो नदी है यह किसकी सहायक नदी हो जाएगी? ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी जो कि असम में बहती है, याद रखिएगा, ठीक है मेरे साथियों। चलिए अब चलते हैं आज के आ, क्लास के आखिरी प्रश्न और इस पूरी Mega Series के भी आखिरी प्रश्न की ओर, यानी इस प्रश्न से आपकी पूरी Indian Geography की Mega Series समाप्त हो जाएगी। तो मेरे साथियों आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, अब भी बताइए कमेंट करके कि आपको यह पूरी Mega Series कैसी लगी है। क्या आप ऐसी ही Mega Series भविष्य में और चाहते हैं क्या? क्या आप लोगों को मेरे प्रयास अच्छे लगे हैं? अगर मेरे साथियों आपको मेरे प्रयास अच्छे लगे हैं तो मैं आप लोगों के लिए और वीडियो बनाऊं, स्टडी से संबंधित आपके सब्जेक्ट आपके लेके आऊं और सब्जेक्ट आप लोगों को पढ़ाऊं। तो आप सारी चीज़ें मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस Mega Series में आप सभी का अनुभव कैसा रहा, ठीक है। और मेरे साथियों ज़रा इस क्लास को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि ये क्लास आखिरी क्लास है। और वादा कीजिए कि आप पूरी Mega Series को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, आज ही करेंगे, अभी ही करेंगे। यानी मैं आप लोगों से गुरु दक्षिणा चाहता हूं और गुरु दक्षिणा यह है कि क्लास खत्म होने के बाद आप सभी लोग इस पूरी Mega Series को आपके जितने भी फ्रेंड सर्कल हैं वहां तक पहुंचाने की जिम्मेदारी आपकी होगी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की होगी। तो मेरे साथियों ज़रा कमेंट करके ज़रूर बताओ।
अब अगले प्रश्न पर हम चलते हैं। अगला प्रश्न कहता है, भारत एक अधिकांश क्षेत्र में खारे पानी के मगरमच्छ दुर्लभ हैं, परंतु किस क्षेत्र में खारे पानी के मगरमच्छ आम हैं? ठीक है, यानी हमसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि खारे पानी के जो मगरमच्छ हैं पूरे भारत में दुर्लभ है, यानी बहुत कम मिलते हैं, किंतु एक क्षेत्र ऐसा है या कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर यह मगरमच्छ आपके नॉर्मली पाए जाते हैं, सामान्य रूप से पाए जाते हैं। ठीक है, वहां पर इनका पाया जाना आम है। तो ऑप्शन है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ऑप्शन है कच्छ का रण, ऑप्शन है ओडिशा व सुंदरबन, या ऑप्शन है ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है, तो मेरे साथियों मैं आप लोगों को बता दूं कि खारे पानी के जो मगरमच्छ है जो कि आम है वह ओडिशा व सुंदरबन के क्षेत्र में आम है, यानी यहाँ पर नॉर्मली ये मगरमच्छ पाए जाते हैं। ओडिशा में आप देख लोगे और सुंदरबन का जो डेल्टा है वहां पर आप जाकर देख लोगे तो वहां पर आपको खारे पानी के मगरमच्छ सामान्य तौर पर आपको देखते ही मिल जाएंगे। ठीक है मेरे साथियों, तो प्रश्न क्रमांक 200 का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। ठीक साथियों, तो चलिए जी, इसी प्रकार से आप सभी लोगों ने आज की इस क्लास में और आज के इस क्लास के साथ पूरी Mega Series को समाप्त कर लिया है, यानी आप सभी लोगों ने भारत के भूगोल के 200 प्रश्नों को पढ़ लिया है। और मैं आशा करता हूं कि इन 200 प्रश्नों की मदद से आपकी Indian Geography कहीं ज़्यादा कवर हो चुकी होगी और आप Indian Geography में बहुत सारी चीज़ों को जानने, पहचानने और समझने लग गए होंगे। अगर आप सभी साथियों को यह पूरी Mega Series अच्छी लगी हो तो मेरे साथियों कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइए। और एक और बात साथियों, आप सभी लोग इस वीडियो को ज़रूर लाइक करो और ज़रूर शेयर करो। इसके अलावा साथियों, हम बहुत जल्द इस वीक के अंदर अंदर ही आधुनिक भारत के इतिहास की क्लास भी शुरू करने वाले हैं और यह क्लास आपकी पूरी डिटेल क्लास रहेगी, एमसीक्यूज क्लास नहीं रहेगी। यह डिटेल क्लास रहेगी जिसमें हम कंसेप्ट के ऊपर बात करने वाले हैं, टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, फैक्ट के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, जहां पर आपकी स्टोरीज आएगी, सारी चीज़ें इस क्लास के अंतर्गत रहेगी। तो आप क्लास को ज़रूर लीजिएगा, हम बहुत जल्द आपको समय बताएंगे और तारीख बताएंगे। तो इतने तक आप सभी लोग हमसे जुड़े रहे रहिए और शाम को 8 बजे जो इकोनॉमी की क्लास है आप ज़रा उस इकोनॉमी की क्लास को लेते रहिए। तो मेरे साथियों, आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और शाम की 8 बजे वाली क्लास में हम सब ऑनलाइन मिलते हैं। तो मेरे मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आशा करता हूं कि आप सभी लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, इस Mega Series को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। तो साथियों, अब मिलते हैं हम रात को 8 बजे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।